कानों में अवा आ जाती है वहां बल्गम जम जाती है जब आप बोजन सुधार करेंगे वह बल्गम पिगल जाएगी वहां से आपको पता चलेगा कि बल्गम अब बाहर निकलना शुरू हो गई है और साथ में कान में अगर आप प्याज का रस वर्तने में कोई प्रहेज नहीं करते हो तो प्याज का रस डाल लेना अगर वह नहीं करना तो एक मरवा का पौदा होता है जिसको मरवा भी बोलते है जिसको नियाजबों भी बोलते हैं उसके पत्तों का रस कान में डाल लेना अगर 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 झाल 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 झाल